दोस्तों आज मैं आपके सामने बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आया हूँ। ये एक लैंडलाइन Cordless Phone है जो कि आप अपने घर में यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों सबसे बढ़िया बात यह है, ये वाले जो फ़ोन है लैंडलाइन है, ये आप फ्री में यूज़ करेंगे। जितने भी ऑल ओवर इंडिया की कॉल्स हैं सब आपको फ्री में मिलेंगी। लेकिन दोस्तों ये जो फ़ोन है ये आपको airtel fiber और जियो फाइबर के साथ फ्री में मिलता है। अगर आप एयरटेल का एक्सट्रीम का ब्रॉडबैंड लेते हैं उसके साथ में ये नंबर आपको फ्री में मिलता है, लेकिन फ़ोन आपको परचेस करना पड़ता है। और दोस्तों इसीलिए मैं ये वीडियो लाया हूँ क्योंकि आजकल फाइबर का ज़माना, हर घर के अंदर फाइबर है और airtel fiber के साथ आप इस फ़ोन को फ्री में यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों जियो में भी ये यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जियो में कुछ प्रॉब्लम आ रही थी। एक बारी अपने सर्विस प्रोवाइडर से पूछिए कि कहीं इस फ़ोन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। जियो में यूज़ करने से पहले आप इसको कंफर्म जरूर करिए। तो दोस्तों ये जो मॉडल है ये बीटल का X95 मॉडल है, जो कि एक स्टैंडिंग रूप में आप देख रहे हैं, बहुत ही अच्छा मॉडल है। ये तीन कलर में आता है, ग्रे, रेड, येलो। बेस इसका ब्लैक है। इसमें साइड में आप स्ट्रिप देख रहे हैं, ये ग्रे, रेड और येलो की है। और इसकी जो लुक है बहुत ही अच्छी लुक है। और दोस्तों ये जो है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ डिजिटल Cordless Phone होता है। और इसके जो फीचर्स हैं वो मैं आगे आपको एक्सप्लेन करता हूँ। और इस फ़ोन को आप बड़े आराम से इजीली परचेज कर सकते हैं। और अगर आपको ये फ़ोन नहीं मिलता तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहाँ पे जाके इसको आराम से परचेज कर सकते हैं। इसकी जो रेंज है अप्रोक्सीमेट छब्बीस सौ सत्ताईस सौ के बीच में ये मिल जाता है। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त शील खन्ना, etechnicaljigyasa से आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज मैं आपको बीटल के X95 cordless phone की nboxing करके दिखाता हूं और इसके फीचर बताता हूं क्या-क्या फीचर है इसके अंदर। ये बहुत ही अच्छा फ़ोन है जो कि एयरटेल में और जियो फाइबर के अंदर चलता है। ये 2.5 गीगाहर्ट्ज़ डिजिटल Cordless Phone है। इसमें caller identification, DTMF, incoming call, memory storage सब कुछ इसके अंदर है। और इसके जो फीचर्स हैं बहुत ही अच्छे हैं और मुझे उम्मीद है आपको ये फ़ोन बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसका लुक जो है वो अमेजिंग है, ऐसा लगता है कि कोई सांप फन उठा के खड़ा हुआ है। इसकी जो एमआरपी है वो छत्तीस सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन मार्केट में आपको ये छब्बीस, सत्ताईस सौ, अट्ठाईस सौ के रेंज में मिल जाता है। चलिए अब इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं, जिसमें बहुत अच्छे फीचर्स हैं। ये एक सबसे पहला फ़ोन है जो कि एक डिजाइनर कॉर्डलेस है, जैसे कि आप देख रहे हैं इसका डिजाइन बहुत ही अच्छा है।
DTMF और FSK डेटा ट्रांसमिशन के फॉर्मेट हैं।
दोस्तों इसके अंदर dual mode DTMF FSK caller ID system compatible होता है।
अगर आपके फ़ोन में ये दोनों सेटिंग है तो आपका कॉलर आईडी जो है वो ट्रांसमीटर हो सकता
मतलब ये दोनों सिस्टम अगर आपके चाहिए तो उसके लिए ये सेट कंपैटिबल है। ये DTMF और FSK है, क्या होता है ये मैं आपको बताता हूँ।
DTMF और FSK डेटा ट्रांसमिशन के फॉर्मेट हैं। FSK जो है वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जिसपे कॉलर्स की इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट किया जाता है। यह फ़ोन ड्यूअल मोड है जिसमें DTMF और FSK दोनों फैसिलिटी है, जिससे आपकी कॉलर की आइडेंटिफिकेशन को डिस्प्ले किया जाता है।
इसके बाद ये फ्लैगशिप डिजाइनर Cordless Phone है जो कि 2.54 गीगाहर्ट्ज वायरलेस टेक्नोलॉजी पे चलता है। और दोस्तों इसके अंदर एक बहुत ही अच्छा फीचर है जिसको हम बोलते हैं बेबी कॉल फंक्शन। इसके अंदर क्या होता है कि घर में कोई भी बुजुर्ग आदमी या कोई भी बच्चा है, अगर वो घर में अकेला है, इसके अंदर आप कोई भी एक नंबर सेट कर दीजिए, बुजुर्ग या बेबी, वो अगर एक नंबर की को प्रेस करेगा तो वो कॉल जिस नंबर पे आपने सेट किया है उस पर कॉल लग जाएगी इमरजेंसी के लिए। तो ये फंक्शन भी इसका बहुत ही अच्छा फंक्शन है। इसमें टू वे स्पीकर फोन होता है जो कि 5 स्टेप वॉल्यूम के साथ कंट्रोल होता है। इसमें हैंड फ्री फंक्शन भी है और इसके अंदर ऑटो आंसर फंक्शन भी है। अगर आपने सेट को बेस यूनिट पे चार्जिंग के लिए रखा हुआ है और कॉल आ जाती है, जैसे ही आप फोन को उठाएंगे तो ऑटो आंसर के अंदर अपने आप फोन आपका कनेक्ट हो जाएगा, आपको कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है। इसमें इनकमिंग नंबर्स जो डिस्प्ले करता है वो 50 है, आउटगोइंग जो कॉल्स है वो 20 शो करता है और जो फोन बुक के अंदर है वो आप 100 नंबर सेट कर सकते हैं। इसमें अलार्म फंक्शन भी है और म्यूट फंक्शन भी है, कॉल को आप म्यूट भी कर सकते हैं और अगर आपको मॉर्निंग में जल्दी उठना है आप अपना अलार्म भी सेट कर सकते हैं। अगर इसकी बैटरी लो हो रही है तो लो बैटरी वार्निंग टोन भी ये देता है। हैंडसेट लोकेटर, ये बहुत अच्छा फीचर है। इसके बेस यूनिट में एक बटन है पेजर के नाम से, उसको आप दबाएंगे तो आपका सेट कहीं भी रखा हुआ है वहां पे उसमें बेल हो जाएगी और अपने सेट को आप लोकेट कर सकते हैं। इसकी जो एलसीडी है काफ़ी अच्छी है, ब्लू वाइट कलर के अंदर आती है डिस्प्ले और अच्छी हाई कंट्रास्ट एलसीडी है इसकी। इसमें 5 रिंग टोन सेटअप है, 5 पॉलिक रिंग टोन्स भी सेटअप है और टोन पल्स डालने की भी सुविधा है। और इसके अंदर हैंड सेट जो कीपैड है वो आप लॉक और अनलॉक भी कर सकते हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है, ये टैक्स सर्टिफाइड है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो टेली कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री है उसके साथ सर्टिफाइड है। इसके ऊपर TEC का लोगो भी लगा हुआ है, इसका मतलब कि ये टैक्स सर्टिफाइड फोन है। तो दोस्तों ये फोन के फीचर बहुत ही अच्छे हैं, मैं आपको इसकी Unboxing करके दिखाता हूँ। इसकी Unboxing करते हैं, बहुत छोटा सा पैक है ये। सबसे ऊपर जैसे ही आप इसको खोलेंगे इसके अंदर आपको हैंडसेट मिलेगा। उसके नीचे आप देखेंगे आपको कुछ वायर्स मिलेंगे और मैनुअल मिलेगा। इसमें जो केबल है वो भी आपको साथ में मिलती है, ज़्यादा लंबी नहीं है, डेढ़ दो मीटर के आसपास केबल है। इसका जो चार्जर है वो भी आपको इसके साथ मिलता है। और ये इसका बेस यूनिट है जो कि बहुत अच्छा सा यूनिट है, बहुत डिज़ाइनर यूनिट है ये। इसको हम साइड पे रखते हैं और अब एक एक करके इसके पार्ट्स को देखते हैं। इसमें जो रिचार्जेबल सेल है वो भी आपको साथ में मिलेगा। इसको आप अपने हैंडसेट में लगाएंगे और ये रिचार्ज हो जाएगा। ये टेक सर्टिफाइड फ़ोन है। ये X95 मॉडल है, ये इसका मैनुअल है। मैनुअल के अंदर पूरे फ़ोन के बारे में आपको डिटेल में बताया हुआ है, आप अच्छी तरह से देख सकते हो। और मैं इसके लिए आपको एक वीडियो दूंगा जिसके अंदर इसकी पूरी सेटअप आपको करके बताऊंगा। ये सेट को आप ऐसे रखेंगे और ये देखिए बेस यूनिट के ऊपर लग जाएगा और उसकी चार्जिंग स्टार्ट हो जाएगी। इसके अभी कवर्स वगैरह सब उतार के मैं आपको डिस्प्ले करता हूँ। बहुत ही अच्छा लुक है इसका। यहाँ इसके फ्रंट में इसका कवर है, यहाँ से आप खोल के इसमें अपने जो चार्जेबल सेल है वो आप इसमें डाल सकते हैं। प्लस माइनस देख के आप इसके अंदर इंस्टॉल करिए, बहुत इजीली इंस्टॉल हो जाएगा। दो सेल मिलेंगे। इसको लगाने के बाद इसको आप दोबारा ढक्कन को क्लोज कर दीजिए और इसमें आ जाएगा आउट ऑफ रेंज। ये स्टार्टिंग इसकी हो गई है, अब इसको सेट करना पड़ेगा। दोस्तों ये सेट बेस और बेस यूनिट के साथ ये रजिस्टर होके आता है, आपको रजिस्टर करने की जरूरत नहीं होती है। और अगर किसी कारण से प्रॉब्लम आए तो आप इसको बेस के साथ रजिस्टर भी कर सकते हैं, वो भी इसके अंदर समझाया हुआ है। दोस्तों मैं ही शूट कर रहा हूँ इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है दिखाने में। ये इसका बेस यूनिट है, बहुत अच्छा यूनिट है। इसके ऊपर चार्जिंग के लिए कनेक्शन दिए हुए हैं और इसके बेस यूनिट के अंदर नीचे आप देखेंगे ये आपका पावर केबल और जो टेलीफोन की कम्युनिकेशन केबल है वो लगेगी। और ये पेज बटन है, इसको आप दबाएंगे तो आपका अगर हैंडसेट कहीं भी रखा हुआ है, अगर मिसप्लेस हो गया है रूम के अंदर, तो वो आपको मिल जाएगा, वहाँ पे रिंग आ जाएगी। ये फीचर भी इसका अच्छा फीचर है। ये इसके दोनों आपको पावर और कम्युनिकेशन पोर्ट नजर आ रहा है, इसमें वायर लगी हुई है। ये हमने फ़ोन लगा लिया है, देखिए इसका लुक कितना अच्छा आ रहा है, बहुत डिज़ाइनर फ़ोन है ये। ये ऐसे ही खड़ा होता है और बहुत अच्छा लगता है देखने में। रेंज भी इसकी काफ़ी अच्छी है। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, इसको शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा। इसका जो सेकंड पार्ट है वो मैं Unboxing के अलावा मैं इसका सेटअप का भी वीडियो नेक्स्ट पार्ट में देता हूँ। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।